हाई मैं हूँ तुशाब और आप देखरें फंडू कंटेंट बॉलिवुड में इस साल हो रही है शादिया ट्रेंड और हर कोई कर रहा है शादी या तो फिर कोई अपने प्यार का इजहार कर रहा है सोशल मीडिया पर हर जगा कोई ना कोई शादी की पिच्चर्स दिखाए दे रहे है या तो कोई हैश्टाग ट्रेंड कर रहा है दो अजार अठरा कैल आ रहा है बॉलिवुड में प्यार और शादियों का साल जब इसी ये साल शुरुवात हो चुका है तबी से सारी शादियों की शुरुवात हो चुकी है और अभी जब ये साल खतम होने पे आ गया है अभी भी शादिया खतम नहीं हुई है बॉलिवूड की सबसे बड़ी दो शादी जो ही रनवीर सिंग और दिपिका पादूगौन की नवेंबर मेहने में और अब हो रही है दिसेंबर के महीने में प्रियांका चोप्रा और निक जोनस की शादी पर मैं आपको बता दू जैसे कि हर जगा पर बॉलिवुड में हो रही है शादिया ट्रेंड तो इसमें हमारी राखी सावंत और दीपक कलाल क्यों पीछे रह जाते इन दोनों लोगों को पसंद है हमेशा कॉंट्रोवर्सी और हेडलाइन्स में रहना तो इसी वज़ा से शाय की खबर भार आई है तभी से ये दोनों हर जगा संसनी में चाय हुए है सबसे पहले दीपक कलाल ने अपनी शादी का इंविटेशन इंस्टाग्राम पर पोश्ट करते हुए सभी से ये बात शेयर करी और इसके बाद राकी सावन ने भी अपने इंस्टाग्राम पर ये बा बताते हैं कि इन दोनों ने अपनी शादी से पहले virginity certificate बनवाया है माना जाता है इन दोनों के अनुसार ये दोनों ने टेस्ट करवाया है जस लोग hospital में से कि ये दोनो virgin है या नहीं और इसी बात के अनुसार doctors ने इन दोनों को virgin होने का certificate भी दे दिया है और ये दोनों ने ये तो क्या आप भी उन्हीं की तरह कई functions करेंगी तो इस पर राकी सावन ने ये जवाब दिया कि वो एक नहीं बल्कि तीन तीन रिवाजों के अनुसार शादी करेंगी और फिर आगे राकी सावन को जब ये पूछा गया कि वो क्या कप्ड़ा पहन के शादी करेंगी हाँ आप सही सुन रहे हैं पर इस बात पर राकी सावन्थ ने कोई confirmation नहीं दिया और अब जैसे जैसे तारीक नज़दीक आ रही है हमें दिखाई दे रहा है कि राकी सावन्थ अपनी शादी की shopping कर रही है फिलाल राकी सावन्थ हाल ही में दुबई गई थी और वहाँ पर राकी सावन्थ ने दुबई जाकर कुछ गहने ट्राइ किये है जैसे कि आप ये वीडियो में देख सकते हैं राकी सावन्थ दुबई में एक बहुती महेंगी gold shop में गई है और वहाँ पर Arabic style जुएल्री ट्राइ कर रही है और आप जैसे देख सकते हैं कि ये जुएल्री बहुती ज्यादा बड़ी और बहुती ज्यादा खूबसूरत है ये जुएल्री दिखाई दे रही है कोई royal किसम की राकी सावन्त ये ज्वेलरी ट्राय करके पूच रही है दुकान वाले को कि ये ज्वेलरी कितने कैरेट की है उस पर दुकान वाला बताता है कि ये ज्वेलरी पूरे के पूरे 21 कैरेट की है और फिर आगे राकी सावन ने इस ज्वेलरी वाले को ये तक पूचा है कि ये ज्वेलरी कितने वजन की है उस पर उस दुकान वाले का ये जवाब आता है कि ये ज्वेलरी 650 ग्राम की है तो इसी हिसाब से शायद राकी सावन अपनी शादी पे पहनने वाली है आदे खिलों से भी ज्यादा वजन की ये ज्वेलरी आगे राकी सावन ने इनको ज्वेलरीज में अपनी इंस्टाग्राम पर फोटोस भी शेयर करी है आप जैसे कि देख सकते हैं राकी सावन बखु भी बहुती ज्यादा खूपसुरत दिखाई दे रही है ये हार इतने विशाल है और इतने बड़े है कि पूरा का पूरा गला और पूरा का पूरा फ्रंट पार्ट राकी सावन का कवर कर चुके है पर आगी वीडियो में राकी सावन ने ये भी कहा है कि ये जुल्री बहुत ही ज्यादा महंगी है और इसे मैं खरीद नहीं सकती हूँ राकी सावन को अपना बजट बाद में याद आता है और राकी सावन रियलाइज करती है कि इतनी महेंगी ज्वेलरी मैं तो बाबा खरीद नहीं सकती पर ये सब तो राकी सावन के बोल है इस पर क्या भरोसा कि राकी सावन ये ज्वेलरी पहन कर आ जाए या फिर राकी सावन क कोई ज्वेलरी ही ना पहने और फिर ये भी तो हो सकता है कि राकी सावंत और दीपक कलाल अपनी शादी का ढोंग कर रहे हैं और ये स्रिफ एक ड्रामा है अब ये तो हमें आने वाला वक्त ही बताएगा आप लोग अपनी राय बताईए कि आप लोग क्या सोचते हैं आगे ऐ इसे ही कॉंट्रोवर्शिल खबरों के लिए सब्सक्राइब करिए फंडू कंटेंट को और अगर आप लोगों कोई वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक करिए कमेंट करियों शेयर कीजिए